के सामने मैं एक क्वेश्चन लेके आया हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और कभी ना कभी आपसे ज़रूर पूछा जाता है। डिफरेंस बिटवीन Harbivores, Carnivorous और Omnivorous, ठीक है, तो इस पे आपको डिफरेंस बताना है। तो इसका मतलब भी मैं बता दूँ, शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी, ठीक है, Harbivores, Carnivorous और Omnivorous. तो इनका मतलब आपको मैंने बता दिया है और इसके साथ आपको इनके दो एग्जाम्पल भी देने हैं। तो चलिए मैं आपको स्टार्ट कर देता हूँ। Herbivorous, animal which eat only plants, plants part and plant product are called herbivorous, ठीक है, ऐसे जानवर या ऐसे जंतु जो या तो प्लांट खाते हैं, पौधे खाते हैं, या प्लांट्स के पार्ट खाते हैं, पत्तियां जैसे ये हो गई, पत्तियां हो गई या और भी कुछ हो गया, तो वो क्या कहलाते हैं भाई, Harbivores. तो इसका एग्जाम्पल है काव, डियर और एलिफेंट। सबसे नंबर पे काव, ठीक है, डियर, एलिफेंट, ऐसे जंतु जो या तो पौधे खाते हैं, पेड़ खाते हैं या उनके पार्ट खाते हैं। अगले पे आ जाते हैं Carnivorous भाई, ये हो गया हमारा शाकाहारी, ये क्या है भाई, शाकाहारी, ये हमारा है शाकाहारी, ये हमारा आएगा मांस, मांसाहारी। Animal which other animal are called carnivorous, animal which eat other animal, एक जानवर दूसरे जानवर को खाता है वो Carnivorous होता है। एग्जाम्पल लॉयन और लिजार्ड। छिपकली को देखा है आपने कभी भी, कीट पतंगों को लाइट के पास में खा जाती है, और शेर को देखा है वह छोटे जानवरों को खा जाता है, तो वो मांसाहारी हुआ। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में दो मांसाहारी जानवरों के नाम भी बता सकते हैं। Omnivorous ये होता है भाई सर्वाहारी, ठीक है, ऐसे लोग जो मांस भी खाएंगे, पेड़ पत्तियां भी खाएंगे। Animal which eat both plants and animals, ठीक है, क्या सही लिखा है ना यहाँ पे, या पेड़ पौधे भी खाएंगे और जानवरों को भी खाएंगे, और कॉल्ड Omnivorous, ठीक है, ऐसे लोग, ऐसे जंतु, ऐसे जीव जो पेड़ पौधे भी खाते हैं और जानवरों को भी खाते हैं। एग्जाम्पल डॉग, डॉग को आप खाने में क्या क्या दोगे भाई, वो प्लांट्स भी खा जाता है। ह्यूमन, इंसान, वह प्लांट्स भी खाता है, सब्जी भाजी ये सब भी खाता है, लेकिन वह मांस भी खाता है, ठीक है। इस तरीके से आप मुझे भी सबके दो दो एग्जाम्पल आपको आते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।